राम राम सभी किसान भाइयों को और पशुपालक भाइयों को। तो आज हम एक बार फिर Sukhbir dhanda dairy farm गांव Litani जिला हिसार हरियाणा के अंदर पहुंचे हैं। तो देखिए Sukhbir dhanda dairy farm मतलब जाना पहचाना चेहरा है, मतलब इंट्रोडक्शन कराने की तो आपको ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि हरियाणा मुर्रा के नाम से लगा लें, अच्छे पशुधन के नाम से लगा लें, अगर विश्व रिकॉर्ड हम कहते हैं पशु का सबसे ज़्यादा दूध देने वाली भैंस, वो भी Sukhbir dhanda के नाम है। और जो हरियाणा के अंदर मैं कहूँगा गिनती के जो लोग हैं, जो मतलब इंसान है, जो पशुओं का बढ़ावा दे रहे हैं, मुर्रा नस्ल पे काम कर रहे हैं, तो उन पाँच सात आदमियों में गिनती ढांडा साहब की आती है। और इनका यूट्यूब चैनल भी है ढांडा dairy farm, और फेसबुक पेज भी है, वो भी आप देख के सब्सक्राइब करें और फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। तो आज हम उनसे बात करेंगे, क्योंकि इन्होंने एक एक पशु से करोड़ों रुपए की इनकम की है और डेयरी व्यवसाय को जो नई डेयरी चलाना चाहते हैं या नई डेयरी करना चाहते हैं या नई डेयरी जिन्होंने की है, तो इनसे उनका अनुभव लेकर के आपको सामने ये वीडियो बनवा रहे हैं। क्योंकि जो डेयरी कर रहे हैं उनको या तो इनकम कम आ रही है या उसको इनकम आ ही नहीं रही है, और नई डेयरी अगर स्टार्ट करते हैं तो किस तरीके से हमें नई डेयरी की स्टार्ट करनी चाहिए, कितने पशु लाने चाहिए, पशुओं के रख रखाव क्या है, मतलब पूरी जानकारी ढांडा साहब से लेकर के आपके सामने लाने की कोशिश करेंगे। तो ढांडा साहब से इंट्रोडक्शन अब कराते हैं। ढांडा साहब जी राम राम।
राम राम, सत श्री अकाल जी। आपका जो चैनल देखने वाले सभी भाइयों को मेरी तरफ से राम राम, सत श्री अकाल।
तो आज आप जो हमारे जो फॉलोअर हैं, जो हमारे सब्सक्राइबर हैं, फॉलो है, उनको जो नई डेयरी करना चाहते हैं या नई डेयरी कर चुके हैं, तो मतलब उनको नुकसान हो रहा है या कम मुनाफा आ रहा है या मुनाफा आ नहीं रहा है, या नई डेयरी करना चाहते हैं तो स्टार्टिंग लेवल से कहाँ से स्टार्ट करें?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। इस पर जी ऐसा है, देखो आपा तो अपना तजर्बा बता सका कि भाई आपा ने किस तरीके से शुरू किया था।
हाँ हाँ हाँ, जैसे आपने किया था।
आपा ने तो जिस तरह ड्राई भैंसे शुरू में मैं ड्राई भैंसे लेके आया करता, जैसे पाँच छः महीने की गाभण, चार महीने की गाभण है, या जो दो ढाई साल की कटियाँ होया करती वो छः सात महीने की गाभण मिल जाती उस टाइम पे।
हाँ।
अब थोड़ा महंगाई ज़्यादा होगी या ज़्यादातर लोग लोग सेल नहीं करते।
हम्म हम्म
पहले उस टाइम पे भैंसे चार चार पाँच पाँच महीने की सेल कर दिया करते और वो तैयार कराया करते, धीरे धीरे वो अपने ब्यांत पे आ जाती, उनमें डबल पूंजी हो जाती और वो अपने दो पैसे इनकम करके आप आगे सेल कर।
हम्म, जी। आगे सेल कर देते थे।
हाँ जी।
तो मतलब डेयरी का मतलब जो नया डेयरी करना चाहते हैं, जो नई कर, करने की सोच रहे हैं, तो उनको मतलब कितने पशु से या तो पाँच सात या एक दो, मतलब धीरे धीरे स्टार्ट करना चाहिए।
नहीं, इस तरह है जी, जिसने घर पे पशुपालन करा है उनको तो सब चीज़ों का पता ही हुआ है, चाहे उन्होंने डेयरी नहीं की है या कोई घर पे एक दो रख रहा है, उसको तो पता हुआ कि भाई इस भैंस में इतना खर्चा हो रहा है, इतने पैसे का अपने को दूध मिल रहा है, इतना ये ड्राई टाइम में खाओगी।
बिल्कुल।
देखो उस बंदे को तो तजर्बा हुआ है।
हम्म
जो एक आइडिया लगा ले हैं कि भाई बीस किलो वाली का अपन ने हज़ार रुपये का डेली का दूध बेच दिया, भाई पाँच दो सौ तीन सौ का इसने फीड खा लिया, उन्होंने फिर सारा आइडिया लगाना पड़ेगा। ये नहीं कि भाई उसने दूध दूध का आइडिया लगा लिया, उसका ड्राई टाइम का भी आइडिया लगाना पड़ेगा, वो के फीड खा हुआ है, कितना हरा चारा का भी आइडिया लगेगा। देखो सारी चीज़ों का आइडिया लगा उसमें तो। दवाई भी लगे हैं, पशु बीमार भी हुआ है, तो ये ना आइडिया लगाओ कि भाई शुरू में आपने बीस किलो दूध लिया भैंस से और बीस किलो आपने हज़ार का डेली का बेच दिया, मैं महीने में तीस हज़ार का, वो तो एक हवाई सपने हो गए।
हम्म हम्म,
देखो वो आइडिया लगा के चलो कि भाई अपना सारा खर्चा फड़ा के चलो पशु का, भाई ड्राई टाइम का, दवाई का, पशु बीमार भी हुआ है या दूध कम देता भी होगा, जिस तरह शुरू में अठारह बीस किलो वाली कोई खरीद लिया अपन है तो वो धीरे धीरे दस पे भी आओगी।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो आइडिया सारे महीनों का कैलकुलेशन करके ही dairy farm का काम शुरू करें।
बिल्कुल बिल्कुल।
ये नहीं कि भाई शुरू से ही बीस किलो दूध भाई आपने महीने में तीस हज़ार का बेच दिया, उसका आइडिया ना लगाओ।
तो मतलब शुरू में दो मैच अगर छोटी डेयरी करना चाहता है तो दो पशु लिया करके या तीन पशु लिया करके या पांच पशु लिया करके मतलब
पहले तो जी तजर्ब जो भाई नए करना चाहे है कुछ तजर्बा लें, को भाई जो डेयरी अच्छी चल रही है जिसकी, उससे थोड़ा आइडिया लें कि भाई हम पंद्रह सोलह वाली, ज़रूरी नहीं कि भाई बीस किलो वाली लें, बीस किलो वाली में थोड़ा रेट अच्छा लगेगा।
हाँ कुछ तजर्बा लें। हाँ। हम्म।
कई बार क्या हुआ है कोई दूसरे ब्यांत की, पहले ब्यांत की भी मिल जाए, चलो दूसरे ब्यांत की सोच लो भाई आप पंद्रह सोलह किलो की ए, किसी से आप तेरह चौदह की ले ली, वो कम रेट में मिल गई, आप थोड़ी मेहनत करेंगे उसको पंद्रह सोलह की बना लेंगे। उसको आगे आगे अच्छी आई जो लंबा चलना है, अच्छी आई करवाएंगे तो अच्छी अच्छी दूध वाले कोई बुल की करवा ली आई तो आगे चल के अच्छी कट्टी तैयार हो जाएगी, तो उसमें लॉस में नहीं जाओ। और जो आप सीधी बीस बाईस पच्चीस की खरीदें देखो उसके लिए तो अलग दाम चुकाना पड़ेगा।
उसका अलग खर्चा होगा।
हाँ अलग तो ज़्यादा ही होगा जी। देखो अलग रेट हो हैं पच्चीस वालियों के, बाईस वालियों के अलग से रेट हो जाए, और जो चौदह पंद्रह सोलह की हूँ वो नॉर्मल रेट में मिल जाए अपन।
हाँ तो मतलब नो तो मतलब रख रखाव जैसे पशु की साफ सफाई का विशेष ध्यान होना चाहिए।
देखो वो तो है ही सब चीज़ों का।
पानी।
देखो पशु का मैनेजमेंट पे ही जे आप दूध कटवा रहे हैं, आप पशु की एक एक चीज़ पकड़ा भाई ये जुगाड़ी कितने टाइम करा है, ये गुड़ तेल ले रही है, ये कैल्शियम को मान रही है, इसको एनर्जी बूस्टर देना है, इसको किस टाइम पे फीड देना है, कितना दाना देना है, तो सब चीज़ों का जी।
हम्म। हम्म।
और अलग से मैं तो एक ये और रोज साथ में पशु खुआ तो बहुत देंगे भाई, पशु जुगाड़ी कितना टाइम करा है, सब चीज़ें देखनी पड़े जी।
हम्म। पशु बैठता कितने टाइम है, सोता कितने टाइम है, पशु मतलब गोबर कितने टाइम में कर रहा है,
हाँ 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 जी हाँ जी। जुगाड़ी जितना लंबा टाइम पशु करेगा उतना ही जी दूध बढ़ेगा।
इतना टाइम दूध बढ़ेगा।
हाँ
तो पशु की डिवार्मिंग बहुत जरूरी है डेयरी में।
वो भी टाइम पे देखो जी, आदमी एक अनुभवी का तजर्बा तय चला नहीं तो चीज़ तो एक एक पॉइंट सब पकड़ना पड़ेगा।
हम्म।
वो नहीं कि भाई वो तजर्बा अपन एक दिन में आ जाएगा, वो तो अपन जिस फील्ड में उतर लिए आप अपने पशुओं पे देखते रवांगे।
हम्म। हम्म।
किसी भाई की जैसे मेरे पास भी बहुत फ़ोन आए हैं भाई, या गुड़ तेल की बता दें यहाँ पे, उसके लिए भी बहुत भाइयों के फ़ोन आओ, डिवर्मिंग के भी आए हैं, एनर्जी बूस्टर के। देखो वो अपना अपना तजर्बा करके देखा है और उनको उस चीज़ का फ़ायदा हुआ है और वो अपने को रिप्लाई करें कि भाई हमने इस चीज़ का फ़ायदा हुआ है। तो जो भी भाई हैं भाई अपना धीरे धीरे आपा ने भी खुद ने भी जे शुरू किया जिस टाइम पे ड्राई भैंसों का, जिस टाइम पे आप शो में जाने लगे उस टाइम पे देखा भाई ये शो में किस चीज़ का वो मांग रहे हैं, तो आपा ने सीखा अरे एक आदमी को सीखने की ज़रूरत है, शो का भी, दूध का भी, सारी चीज़ का सीखने की ज़रूरत है।
हम्म। हम्म। शो में जा, जा करके आपने सीखने की ज़रूरत पड़ती है।
हाँ।
तो इसमें एक चीज़ और बताएं हम आप हमें, अगर कोई नई साथी किसान डेयरी करना चाहता है तो उसको मान ले तीन पशु लेकर के अगर वो करता है, उसको नॉलेज मतलब पशु की जो बीमारियां होती है थोड़ी बहुत और पहचान उसकी बहुत ज़रूरी होती होगी।
हम्म, हम्म। हाँ, हाँ। आजकल तो देखो जी सोशल मीडिया पर बहुत भाई एक्टिव रहे हैं, वो भी जानकारी देते रहे हैं, या किसी से डॉक्टर के टच में रहे हैं कि भाई डॉक्टर भी बहुत एक्टिव हैं सोशल मीडिया पे, फेसबुक पे या किसी भी उसमें लगा लो यूट्यूब पर, तो वो भी जानकारी देते रहे हैं।
हम्म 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 हम्म
नहीं अपने एरिया के डॉक्टर से संपर्क में रहे हैं भाई। ये तो नॉर्मल बातें हैं भाई, टेम्परेचर चेक करने वाला अपने घर पे रखें, अगर अपने पशु में कोई दिक्कत दिखे अपन डॉक्टर से सलाह ले इसका भाई आज इस भैंस को 102 टेम्परेचर है, 103 है, अगर डाउन है तो अपन डॉक्टर से ये राय ले के भाई इसका टेम्परेचर इतना डाउन है, उसमें इंजेक्शन लगाना भी कोई बड़ी बात नहीं, अपन तो खुद लगा लें, हाँ अपने पशुओं की खुद डॉक्टरी करा, हाँ कोई बड़ी बात नहीं है जी।
हम्म हम्म, जी खुद लगा लेते हो। तो आप अगर डेयरी करना चाहते हैं तो मतलब किसी अनुभव डॉक्टर के पास से या मतलब उसकी डेयरी की ट्रेनिंग
या कोई भाई डेयरी कर रहा है जिसकी सक्सेस है डेयरी, उससे आप राय भी ले सका थोड़ी बहुत, अ, कुछ खुद ने तजर्बा करना पड़ेगा।
हम्म,
वो क्या करे नहीं अपने मरे सुर्ग पाया करे है, देखो खुद ने भी तजर्बा करना पड़ेगा।
खुद ने तजर्बा करना पड़ेगा।
जिस तरह मैं हूँ भाई, मैंने तो बता दिया भाई ये चीज़ इतना देने से इतना दूध दे देगी, वो तो अपनी खुद पे मेहनत पे डिपेंड करेगा।
हम्म हम्म
कई भाइयों का ऐसा हुआ है कोई 18-20 किलो की भैंस भी ले जाए हैं, वो उनके घर पे भी 16 देवे हैं, और कई 16 वाली का भी 20 बना ले हैं।
देखो बीस बना ले तो उनकी मेहनत है, मेहनत होती है खुद की,
हाँ वो उनकी मेहनत है, मेहनत बिना देखो बात नहीं बनेगी जी। बताने वाला तो फोन पे बता सका है, वो अपना तजर्बा खुद ने करना बंदे ने।
वो खुद ना करना है।
हाँ।
तो आप देखिए अगर किसान भाई है dairy farm करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें एक अलग से फीड प्लान, जैसे पशुओं को फीड कितनी देनी चाहिए, कितनी मात्रा में क्या क्या देना चाहिए, उसकी वीडियो आने वाले टाइम में पशु का दूध के हिसाब से फीड की एक वीडियो लेकर के आएंगे, उस वीडियो को आप जरूर देखें। तो सभी पशुपालक भाइयों को और सभी किसान भाइयों को राम राम, सत श्री अकाल, धन्यवाद।